की नहीं दोगे। वो priyanka gandhi से इतने घबराए हुए हैं yogi. priyanka gandhi के बारे में अचानक से सवाल पूछ लिया हमारी anjana om kashyap. अगर इतने ही बड़े राम भक्त हैं बीजेपी वाले, तो आज से पहले बीजेपी ने कभी अपनी जेब से पैसे खर्च करके इस तरह की दिवाली अयोध्या में क्यों नहीं मनाई? आजम, सूबेदार आजम yogi जी जो थे, आज एक इंटरव्यू में चुनाव प्रचार प्रारंभ कर चुके थे। देश को किसी और चीज की जरूरत नहीं है, केवल राम भक्ति की जरूरत है। बस भजन जपे जाओ और गुण गाए जाओ yogi जी के। पर लगा। दोस्तों नमस्कार, मैं मनोज कुमार शर्मा। आप सभी सब्सक्राइबर्स को, चाहने वालों को मेरी जो है छोटी दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। लेकिन छोटी दिवाली तो खोटी दिवाली है। खोटी, खोटी दिवाली इसलिए भी कि देश में इतनी मौतें हुई, इतना सब कुछ हुआ, देश के उन लोगों को हमने खोया जिन्होंने कोरोना में अपनी जान दी। ऐसे लोगों को खोया, मजदूरों को, गरीबों को। वैसे राष्ट्रीय शोक या काला दिवस या दिए उनकी यादों में जलाए जाते तो अयोध्या के महोत्सव का अलग ही आनंद आ जाता, एक श्रद्धांजलि हो जाती। लेकिन बेशर्म सरकार तो जैसे बस अपनी उपलब्धियां गिनाना चाहती है। छत्तीस हजार लीटर का तेल सरसों का फूंक देती है अयोध्या पर, गवर्नमेंट के पैसों का, जनता के पैसों का। अगर इतने ही बड़े राम भक्त हैं बीजेपी वाले, तो आज से पहले बीजेपी ने कभी अपनी जेब से पैसे खर्च करके इस तरह की दिवाली अयोध्या में क्यों नहीं मनाई? सवाल तो उठते हैं, और सवाल इसलिए भी उठाने लाजमी है क्योंकि खोटी दिवाली पर इस तरह का जो विद्रुप प्रदर्शन yogi के द्वारा और भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किया जा रहा है, वो लगता है हिंदुस्तान की जनता का अपमान है, पुलवामा के शहीदों का अपमान है, सैनिकों का अपमान है जो शहीद होते हैं रोजाना कश्मीर के बॉर्डर पर। धारा तीन सौ सत्तर हट गई लेकिन आतंकवाद खत्म नहीं हुआ। जिस आतंकवाद का ढोल पीट पीट पर के प्रधानमंत्री मोदी जी सत्ता में आए थे, उस राम मंदिर को उजाले में रोशन किया जा रहा है, जिस राम मंदिर में कितने राम भक्त उस चिताओं में जल गए, जिन चिताओं चिताओं को सही जगह भी ना मिली, गंगा में बहा दिए गए शव, कफन नोच लिए गए। लेकिन महोत्सव तो महोत्सव है, महोत्सव ना मनाएंगे तो कैसे चलेगा। लेकिन आज एक प्रोग्राम चल रहा था जिसमें उत्तर प्रदेश के महामहिम शहंशाह आलम, सुल्तान आजम, सूबेदार आजम yogi जी जो थे, आज एक इंटरव्यू में चुनाव प्रचार प्रारंभ कर चुके थे। क्योंकि जब anjana om kashyap जैसी एक पत्रकार जब उनका इंटरव्यू लेती है और इंटरव्यू लेती है, उस इंटरव्यू में शायद या तो उनके पास प्रश्न नहीं थे या प्रश्नों के लिए तैयार नहीं थे, समझ में नहीं आया कि आज सेल्फ गोल yogi जी कर बैठे। बहुत सारे सवाल किए, हर सवाल का घुमा फिरा करके जवाब दे रहे थे yogi जी। तो ये घटनाक्रम बड़ा दिलचस्प है, ध्यान लगा के और दिल लगा के सुनिएगा। घटनाक्रम इसलिए दिलचस्प है क्योंकि yogi जी ने पहले तो जो था अपना एजेंडा चालू रखा, भगवान राम और ये और वो फलाना ढिमकाना, एक किलो तेल एक किलो राशन हम सब जगह दे रहे हैं, नमक की थैली दे रहे हैं। तो भैया कोई एहसान नहीं कर रहे, जनता का पैसा जनता को लौटा रहे हो, टैक्स पेयर का पैसा अगर गरीबों को जा रहा है तो आप अपनी जेब से तो नहीं दे रहे, भारतीय जनता पार्टी अपनी जेब से तो नहीं दे रही। अंदर से आक्रोश उभरने लगता है। आक्रोश इसलिए उभरने लगता है कि जब ये नंगा नाच करते हैं भक्ति के नाम पर, राम के पीछे छुप करके अपना एजेंडा सेट करते हैं, लगता है कि उत्तर प्रदेश की जनता को रोजगार की जरूरत नहीं है, लगता है उत्तर प्रदेश की जनता को अपने हक की जरूरत नहीं है, लगता है उत्तर प्रदेश की महिलाओं को अपने अधिकार की आवश्यकता नहीं है, लगता है उत्तर प्रदेश को किसी और चीज की जरूरत नहीं है, केवल राम भक्ति की जरूरत है, बस भजन जपे जाओ और गुण गाए जाओ yogi जी के। शायद yogi जी को इतना अहंकार हो गया है, मोदी सरकार को इतना अहंकार हो गया है कि हिंदू धर्म के नाम पर जो अफीम पिलाई गई है उत्तर प्रदेश में, वो शायद कामयाब हो जाएगी। लेकिन बात कर रहे थे हम priyanka gandhi की। priyanka gandhi के बारे में अचानक से सवाल पूछ लिया हमारी anjana om kashyap। priyanka gandhi का एक जो एजेंडा था उसके बारे में उन्होंने yogi जी पर सीधे सीधे गंद तान दी और सवाल पूछ लिया yogi जी से। yogi जी से यह सवाल किया कि priyanka gandhi बोल रही हैं कि 40% आरक्षण देंगे महिलाओं को टिकटों के बंटवारे में, क्या आप अपनी पार्टी से बोलेंगे? अब yogi जी जो थे गोल गोल घूम रहे, पता नहीं का असर था या क्या था, वो गोल गोल घूमने लगे और गोल गोल इस तरह से घूमे, इस तरह से घूमे कि मतलब समझ में नहीं आ रहा था कि ये एज ए सीएम बोल रहे हैं क्या बोल रहे हैं। जो उन्होंने जवाब दिए, जवाब उनके बड़े लुंज पुंज थे, लगा कि आत्मसमर्पण कर चुके थे anjana om kashyap के उस सवालों के सवालों के सामने जो priyanka gandhi के 40% महिलाओं के आरक्षण के बारे में पूछ लिया। ये तो सबको जग जाहिर है कि महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं yogi के राज में। ऐसा मुख्यमंत्री जो महिलाओं को कब्र से निकाल करके बलात्कार की धमकी देता हो, ऐसा मुख्यमंत्री जिस पर आपराधिक मुकदमे चले हों, वो मुख्यमंत्री आज भगवा वस्त्र पहन करके बगुला बनकर के मछलियों का शिकार करने सियासत के समंदर के बीच बैठा था। लेकिन यहां फेल हो गए yogi जी। yogi जी priyanka gandhi के बारे में जब सवाल किया anjana om kashyap ने, वहां पर yogi जी कहने लगे, अरे कहां हिमाचल में हिमालय पर धान बोने की बात कर रहे हैं, कहां मरुस्थल में धान बोने की बात कर रहे हैं। तो ये बात तो तय हो गई कि yogi जी के दिमाग में धान के मूल्य को लेकर के अंदर ही अंदर कश्मकश चल रही है। जिस तरह से धान और गेहूं के मूल्य पर सब कुछ चल रहा है, तो yogi जी को लग रहा है अपनी तो लंका लग गई, इसीलिए बार बार धान याद आ रहा था। priyanka gandhi का उदाहरण देते हुए वो धान का जिक्र कर रहे थे कि ये तो हो ही नहीं सकता, ये कर ही नहीं सकते, अगर करना है तो इन्हें साधारण महिला को कोई अध्यक्ष बना, बना देना चाहिए कांग्रेस का। अरे भैया, कांग्रेस का नाम ही गांधी परिवार से चलता है। yogi जी कान खोल के सुन लो, अपना ज्ञान बढ़ा ले यार।
ज्ञान बढ़ा नहीं सकते yogi जी, तो फिर थोड़ा सा तबीयत सही कर लो अपने। priyanka gandhi के बारे में जिस तरह से आप हड़बड़ाए वो वाकई में काबिल गौर था। क्या काबिल गौर था, कैसे हड़बड़ाए yogi जी, ये video में इनकी आवाज साक्षात सुन लीजिए।
सर, प्रियंका वाड्रा गांधी काफी लीड कर रही हैं और उन्होंने कहा है कि आपकी सरकार महिलाओं के खिलाफ है, 40% वो टिकटों में आरक्षण दे रहे हैं महिलाओं को, आप क्या करेंगे?
तो क्यों नहीं किसी सामान्य महिला को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाते हो? बनाओ ना, आराधना मिश्रा मोना को बना दो अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष। और भी जो है तमाम महिलाएं होंगी कांग्रेस में जिनकी पूरी खानदान निकल गई है, उनको किसी को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दो ना, क्यों खाली पड़ा हुआ? एक राष्ट्रीय पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद ही खाली पड़ा हुआ है, कई वर्ष हो गए हैं, कोई अध्यक्ष ही नहीं मिल रहा है। तो खानदान में योग्य व्यक्ति नहीं तो इसलिए खाली रहेगा पद।
ये तो अलग मुद्दा हो गया।
अब वो मुद्दा कैसे अलग होगा?
चालीस फीसदी अगर टिकट आप देंगे, अगर, अगर yogi जी ये तय करें पार्टी के अपने प्राइम मिनिस्टर से सबसे, तो अच्छा है सर, सबका रिप्रेजेंटेशन होगा, महिलाओं को मौका मिलेगा।
ओ, मैं क्या कह रहा हूं, नहीं मैं क्या कह रहा हूं भाई, महिलाओं, महिलाओं को, महिलाओं को उचित सम्मान मिलना चाहिए, हम तो इसका पक्षधर हैं, हम कब मना कर रहे हैं। सवाल ये है कि कुछ धरातल पर भी हो तो, अगर कोई कहे कि मैं हिमालय की चोटी पर धान उगाऊंगा और उसके लिए मैं वहां पर जो है खेती करने के लिए मुझे ट्रैक्टर में ट्रैक्टर उपलब्ध कराऊंगा और लोग उस पर विश्वास कर लेंगे, तो यही स्थिति है। कांग्रेस से चाहती है कि मैं, कांग्रेस से चाहती है कि वह जो है रेगिस्तान पर ये लोग धान की रोपाई करना चाहते हैं। कांग्रेस देश से प्रदेश के अंदर कुछ नहीं है, वो एकदम सफाया है।
लेकिन समाजवादी।
ये video में आपने इनको सुन लिया होगा कि किस तरह से हड़बड़ाए, गड़बड़ाए, भड़बड़ाए, सड़बड़ाए, मरमराए, पड़पड़ाए नजर आए yogi जी। priyanka gandhi एक इस तरह की शक्ति बनकर के उभरी हैं जो महिलाओं को शक्ति देने की बात कर रही हैं, और दूसरी तरफ एक ऐसा मुख्यमंत्री है जो कब्रों से निकाल करके बलात्कार की बात करता है, महिलाओं की ही बेइज्जती करता है। इसे मैं हिंदू मुस्लिम के नजरिए से नहीं देख रहा। जो हिंदुस्तान में वोट देने का अधिकार रखते हैं तो वो भी हिंदुस्तानी हैं, इस देश के वो एक प्राणी हैं। इस देश में उनका उतना ही अधिकार है जितना बहुसंख्यकों का अधिकार है। जब ये बात हो जाती है तो anjana om kashyap जो हैं फिर सवाल नहीं उठाते, सवाल काट दिए जाते हैं, क्योंकि priyanka gandhi के बारे में सवाल पूछना, जैसे anjana om kashyap ने अपना हाथ जला लिया था, इस कदर जल चुका था हाथ कि शायद उनको ऊपर से फोन भी आया होगा anjana om kashyap को। ये गलत सवाल yogi जी से क्यों पूछ लिया? क्योंकि yogi जी की तो किरकिरी हो गई। priyanka gandhi के बारे में सीधा सा सवाल था कि priyanka gandhi ने ऐलान किया कि 40% महिलाओं को आरक्षण देंगे, तो आप दोगे कि नहीं दोगे? वो priyanka gandhi से इतने घबराए हुए हैं yogi, इतने डरे हुए हैं yogi कि हिमालय पे चले गए, कभी रेगिस्तान में चले गए। तो भाई वाकई एक बात तो साफ नजर आई कि anjana om kashyap ने आज जाने अनजाने महिलाओं की बात तो उठा दी। आखिर महिला महिला को ही पचती है, महिला अपना अधिकार चाहती है। तो anjana om kashyap का ये सवाल बतौर गोदी मीडिया तो नहीं कह सकता, एक महिला होने के नाते पूछ लिया और yogi जी ने घुमा फिरा करके उसका जवाब दिया। तो एक तरह से कह सकते हैं anjana om kashyap ने लगा दी लंका yogi जी की priyanka gandhi के सवाल पर। या इसको कैप्शन दे सकते हैं कि priyanka gandhi से हड़बड़ाए गड़बड़ाए yogi जी। खैर कैप्शन जो भी होगा comment में लिखिएगा, लेकिन इतना तो ज़रूर है कि खबरों से खबर निकलती हैं और खबरों पर खबर हम बनाते हैं azad hind awaz। तो भैया सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, जय हिंद।